Good morning everyone. How are you all of? कल आपको ये तीनों अच्छे से समझ में आ गए थे ना, जो अपने नाउन क्लॉज में चल रहे थे, as a subject, as a object and as a complement. Okay, तीनों कंप्लीट हो गए ना आपके। एज ए सब्जेक्ट में क्या है, हम उसको सब्जेक्ट से बिफोर कर लेते हैं, और एज ए कॉम्प्लीमेंट में उसको हम क्या करते हैं कि वो किसके बाद में आ जाता है, वर्ब के बाद में आ जाता है। और एज ए ऑब्जेक्ट हम क्या करेंगे, यानी जो कंजक्शन है वो किसके बाद में आ जाएगी, ऑब्जेक्ट के बाद में। ओके, और आज अपना जो है वो है एज ऑब्जेक्ट टू प्रीपोजिशन, यानी कि हमारी जो कंजक्शन है वो किसके अकॉर्डिंग आएगी। भाई पहले तो हमने पढ़ा था सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, वर्ब के अकॉर्डिंग, है ना, यानी कॉम्प्लीमेंट के अकॉर्डिंग या फिर ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। लेकिन अब ये क्या गया कि क्या कह रहा है कि ऑब्जेक्ट टू प्रीपोजिशन, यानी कि जो हमारा ऑब्जेक्ट है उसके साथ जो प्रीपोजिशन आएगी उसके साथ ही हम क्या लगाएँगे, अपनी जितनी भी कंजक्शन है वो लगाएँगे। अब इसकी थोड़ी सी डेफिनेशन देखो आप। In it conjunction comes in it, यानी इन इट इसके अंदर, conjunction comes after the preposition, यानी ऑब्जेक्ट टू प्रीपोजिशन में क्या होगी, जितनी भी हमारी कंजक्शन है वो प्रीपोजिशन के बाद में आएँगी। सिंपल सा रूल है भाई। जैसे उसके अंदर आप अच्छे से करते आए हो ना, सब्जेक्ट किसे पहले रखूं, फिर मैं वर्ब के बाद में रख दूं, है ना, फिर मैं किसके बाद में, किसके बाद में, ऑब्जेक्ट के बाद में रख दूं। ऐसे ही इसमें किसके बाद में रख देंगे आप उस कंजक्शन को, प्रीपोजिशन के बाद में। ओके, किसके बाद में रख देंगे, प्रीपोजिशन के बाद में। अपना एक ये सेंटेंस देखो, listen to what your teacher says, है ना, listen to what your teacher says. अब देखो लिसन टू, अभी जो लिसन टू है ये प्रीपोजिशन किसकी है, यानी किस जो वर्ब है हमारी, जो लिसन है वो प्रीपोजिशन कौन सी लेती है, कौन सी लेती है प्रीपोजिशन, टू। अब देखो please sorry listen to what your teacher say. अब टू प्रीपोजिशन आई, अभी मैंने आपको बताया था ऑब्जेक्ट टू प्रीपोजिशन में क्या फाइंड आउट करोगे आप, जितनी भी आप जो ये अपनी कंजक्शन आई हैं उनको कहाँ लगाओगे, प्रीपोजिशन के बाद में। तो मेरी प्रीपोजिशन के बाद में आया what, what का मतलब यहाँ जो, ठीक है ना, जो का मतलब होता है your teacher से, सुनो सुनो जो तुम्हारे टीचर ने कहा, तुम्हारे टीचर ने कहा। अब यहाँ से लेके, कहाँ से, अभी जो व्हाट से लेकर और यहाँ तक का जो मेरा सेंटेंस है ये वाला, ये तो बन गया मेरा सबॉर्डिनेट। कौन सा बन गया? सबॉर्डिनेट। और ये वाली लिसन और टू, ये मेरा क्या है? अब लिसन जो वर्ब है ना वो कम्प्लीटली प्रिंसिपल क्लास बन गई है। ओके, अब ये क्या बन गया मेरा? प्रिंसिपल क्लास। अब देखो लिसन टू, अब ये है ना जो वर्ब है ना उसका काम कर रही है, बनी नहीं है, उसका काम कर रही है ये। ओके, अब नेक्स्ट देखो आप इसके अंदर example, please listen to what he says, please listen to what he says. अब देखो प्लीज, प्लीज को इसके अंदर लगा दिया इसने, listen to what he says, same as it is इसके अंदर है, सेम एज it is इसके अंदर है। You must, अब नेक्स्ट देख लो, you must not be held responsible, भी तुम्हें उसके लिए रेस्पॉन्सिबल नहीं होना चाहिए, फॉर what he does, जो उसने किया। अब ये देखो फोर आया इसमें, इसमें फोर आया है ना, और उसके बाद में क्या है हमारी कंजक्शन है, और ये वाला सेंटेंस क्या है, अब क्या है ये, ये सबॉर्डिनेट बन जाएगा। अब ये जो प्रीपोजिशन है इससे पहले वाला सेंटेंस है वो क्या बन गया, प्रिंसिपल, क्योंकि इसके पास खुद का सब्जेक्ट है, इसमें वर्ब है, और फिर क्या है इसका ऑब्जेक्ट भी है, और इसकी प्रीपोजिशन है, यानी जो वर्ब है किसकी है, ये जो प्रीपोजिशन है ये वर्ब की आ गई हेल्प वाली, रेस्पॉन्सिबल फॉर, रेस्पॉन्सिबल जो होती हैं उनके लिए फॉर यूज़ होता है। ओके, मैंने आपकी क्लास में करवाए हैं या फिर नाइन्थ में मैंने आपको करवाए हैं प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन करवाई है कि किस किस के साथ इन आता है, किस के साथ ऑन आता है, ऑफ आता है, दैट ये मैंने आपको करवाई हुई है। तो जैसे इंटरेस्ट होता है उसके साथ इन आता है, नोन, नोन होता है उसके साथ टू आता है, है ना, रिक्वेस्ट टू, तो ये मैंने आपको करवाई हुई है। तो ऐसे ही रेस्पॉन्सिबल के साथ क्या जाएगा, for. Okay, what he does, यानी आपको इतना रेस्पॉन्सिबल होने की, जिम्मेदार होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, इतना रेस्पॉन्सिबल नहीं होना चाहिए। उसने जो किया उसके उस, मतलब वो जो कर रहा है उसके लिए आप रेस्पॉन्सिबल मत हो इतना। नेक्स्ट है I could not come for it was dark. अब मेरे को, मैंने आपको बीच में एक सेंटेंस दे दिया कि भाई अभी तक तो अपन पढ़ रहे थे ना कि भाई प्रीपोजिशन के बाद हम कंजक्शन लगाएंगे, ऐसा ही पढ़ रहे थे ना, लेकिन एक सेंटेंस देखो आप, I could not come for it was dark, ठीक है, I could not come, यहाँ तक एक कंप्लीट सेंटेंस है, फिर क्या है ये फोर, फिर ये भी पूरा कंप्लीट सेंटेंस है। तो क्या मैंने आपको कंपाउंड वाला जो करवाया था, करवाया था ना एक कोऑर्डिनेट के अंदर, कोऑर्डिनेट जो अपना अभी मैंने इसी क्लास में करवाया है, अपन तो सबऑर्डिनेट कर रहे हैं। कोऑर्डिनेट में मैंने आपको कहा था कि ये कंपाउंड सेंटेंस से बनते हैं और कंपाउंड सेंटेंस वो होते हैं जो अलग अलग अपना क्या रखते हैं, अलग वर्ब रखते हैं, अलग सब्जेक्ट, अलग ऑब्जेक्ट रखते हैं और वो किसी एक कंजक्शन से यानी कोऑर्डिनेट कंजक्शन से जुड़ जाते हैं। अगर हम जोड़ेंगे तो भी वही सेंस रहेगा और अगर हम उनको अलग कर देंगे यानी उनको पार्ट में कर देंगे उन सेंटेंस को तो भी उनका मीनिंग एक ही रहे, एक ही रहेगा, यानी अलग अलग मीनिंग के दोनों के रहेंगे, उनके चेंज नहीं होंगे। ओके, तो इसमें देखो आई है आपका सब्जेक्ट, could not इसके एच we, not इसका आपके एडवर्ब आ गई, कम वर्ब और फोर। अब देखो यहाँ तक कंप्लीट हो गया, I could not come, मैं नहीं आ सकता। फोर it was, किस लिए, it was dark, क्या है वहाँ अंधेरा था, है ना। अब ये देखो फोर है, ये कंजक्शन का काम कर रही है ना, यहाँ प्रीपोजिशन नहीं है, ध्यान से देखना। प्रीपोजिशन वहाँ कहाँ होती है, अगर कंजक्शन यहाँ, यहाँ कंजक्शन है, यहाँ पर कोई भी ऐसी वो नहीं है इंडिकेशन कि इसके पहले आई हो, कुछ नहीं आया ना, कुछ नहीं आया ना, तो ये यहाँ पर किसका काम कर रही है, फोर कंजक्शन का काम कर रही है, इसलिए ये कंपाउंड सेंटेंस है। ओके, मैंने बीच में इसीलिए दिया था कि कभी आप लोग ये सोचो कि भाई मैम ये करवाई जा रही है, करवाई जा रही है, तो अभी टू के बाद आपने व्हाट लगाया, ऐसे ही आपने मस्ट आया है इसमें तो फिर आपने फोर लगा दिया, सॉरी मस्ट ये फोर आया है इसमें तो व्हाट लगा दिया। अब नेक्स्ट इसमें भी मैंने फोर दे दिया, तो क्या फोर के बाद कोई और कंजक्शन है? नहीं ना, फोर तो खुद ही कंजक्शन बन रही है इसमें, इसमें ये क्या नहीं है, प्रीपोजिशन नहीं है, तो इसलिए ये क्या है, कंपाउंड सेंटेंस। ओके, यानी ये वाला सेंटेंस भी कंप्लीट है और ये भी, यानी इसको रिमूव करोगे ना आप, इसको रिमूव करो फर्स्ट वाले को, तो आपका ये, ये वाला आपने it was dark, ये एक कंप्लीट सेंटेंस है। अगर इसको रिमूव करोगे तो ये वाला भी कंप्लीट सेंस दे रहा है आपको, है ना। तो ये क्या बन गया हमारा, कंपाउंड सेंटेंस बन गया। ओके, ये आपको समझ में आया प्रीपोजिशन वाला ना। ओके, नेक्स्ट अपना है क्या है अपना, as a case in apposition, as a case in apposition. तो as a case in apposition क्या होते हैं कि दो नाउन ना आगे पीछे आते हैं, यानी एक, पहले एक नाउन आ गया फिर दूसरा आ गया। In it two noun and pronoun, यानी दो नाउन या प्रोनाउन कोई भी हो सकता है, कम्स बिफोर एंड आफ्टर, यानी आगे पीछे आते रहते हैं, टू ईच अदर, यानी एक दूसरे के आगे और पीछे दोनों ही आते रहते हैं। But describe one thing noun and pronoun, लेकिन वो किसी एक को ही बताते हैं, यानी एक के बारे में ही डिस्क्राइब करते हैं, बताते हैं वो। ओके, जैसे एक जो नाउन पहले आ गया उसी के बारे में आगे आएगा, ठीक है, ठीक है ना, उसी के बारे में आगे उसका डिस्क्राइब होगा। यही क्या होता है केस इन अपोजिशन, यानी दो नाउन आए, किसी सेंटेंस में तो जो नाउन है दूसरे वाला, पहले वाले को ही क्या कर रहा है? डिस्क्राइब कर रहा है ओके एक सेंटेंस है मेरे पास it is a good that he has come back है ना? तो ये जो he has come back है, ये क्या है? ये जो फ़र्स्ट वाला सेंटेंस है it is good या अच्छा है कि वह क्या है? He has come back तो अब ये देखो he has come back बहुत अच्छा हुआ, है ना? बहुत अच्छा है, किसके लिए? ही के लिए तो यूज़ हो रहा है यहाँ पे। यानी इसी को ही तो डिफाइन कर रहा है। और ये ही किसको कर रहा है? इसको इसको ही कर रहा है ना? अच्छा किसके लिए फील कर रहे हैं यहाँ पे? अच्छा किसके लिए विश हो रहा है? ही के लिए ना, है ना? तो ये जो दो दो नाउन है वो एक दूसरे के आगे पीछे आते रहते हैं और उन्हीं को डिस्क्राइब करते हैं, ओके? ये अपोजिशन वाली केस में होता है, ओके? और एक दैट का और एक इफ़ और वेदर का है, वो मैं आपको नेक्स्ट वाले वीडियो में करवाती हूँ, जो अपनी क्लास होगी उसमें। और आज मैं आपको ये कुछ क्वेश्चन दे रही हूँ होमवर्क के लिए। तो कल आप मुझे मतलब अच्छे से इनको अपनी नोटबुक में भी उतार लेना और कल कमेंट बॉक्स में या तो आप बताएँ, बता देना मुझे, है ना? अगर नहीं आई, अगर नहीं आए तो बता देना मुझे, ओके? आ गए तो आप बहुत अच्छी बात है, नहीं आए तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको कल जो अपनी क्लास होगी उसके अंदर इसको करवा दूँगी, okay? Thank you for this class, okay.